आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। साथियों, आज Rubiaceae के प्लांट की बात करेंगे। Oldenlandia corymbosa, इसका इन्फ्लोरेसेंस होता है, कोरियम्बोस इन्फ्लोरेसेंस होता है। Rubiaceae का प्लांट है। पूरा प्लांट औषधीय गुणों के लिए उपयोग में आता है। इसके वाइट फ्लावर्स आप देख रहे होंगे साथियों। इसको हम सुखा कर रख लेते हैं और आवश्यकता अनुसार जब हमें पित्त डिसऑर्डर्स होते हैं तो उनके रेमिडिएशन के लिए इस्तेमाल करते हैं। साथियों, एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ इसकी होती हैं, शरीर के टॉक्सिन्स को बाहर निकालने का कार्य करता है। आज हम इसका स्पेसिफिक यूज़ जानेंगे। साथियों, Appendicitis की समस्या हो जाती है, अपेंडिक्स में इन्फ्लामेशन हो जाता है, उस समस्या को दूर करने के लिए आपको इसका काढ़ा बनाकर सेवन करना चाहिए। Cellulitis भी एक समस्या होती है जिसके अंदर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, उसको ठीक करने का कार्य करता है। साथियों, Cholecystitis भी समस्या होती है जिसके अंदर गॉल ब्लैडर के अंदर स्वेलिंग हो जाती है, उसको भी ठीक करने का कार्य करता है। मित्रों, इन्फ्लामेशन से संबंधित जितने भी डिसऑर्डर्स हैं सभी में इसका उपयोग किया जाता है। दिन में दो से तीन बार काढ़ा बनाकर आप इसका सेवन कर सकते हैं। देखने में साधारण ये घास आपको प्रतीत हो रहा है, लेकिन बड़ी-बड़ी बीमारियों का आसान और सहज इलाज है। मई के महीने में सफ़ेद कलर के इसके फूल आप देख रहे हैं। देखने में बहुत छोटे-छोटे इसके फूल हैं, सुंदर फूल हैं। आप इसको अच्छे से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। सूखने के बाद इसका फ्रूट ब्राउन कलर का हो जाता है, ये आप देख पा रहे होंगे। और नीचे जो इसकी roots होती हैं वो काफ़ी स्प्रेड हो जाती हैं, मल्टी ब्रांचिंग ये हो जाती है। इन्हीं से आप इसको गमले में स्थानांतरित करके लगा सकते हैं। गमले में आसानी से ये फैल जाता है, बढ़ जाता है। यथासंभव आप इसको शरीर की बीमारियों के अनुसार उपयोग में ला सकते हैं। मित्रों, इसके साथ साथ जॉइंट पेन की समस्या हो तो इसका काढ़ा आप पिएंगे तो जॉइंट पेन को ठीक करता है। Arthritis की पुरानी समस्या हो, शरीर के टॉक्सिन्स को बाहर निकालते हुए arthritis की समस्या को भी ठीक करता है। मित्रों, Hepatitis, Hepatitis में liver में स्वेलिंग हो जाती है, उसको भी ये ठीक करने का कार्य करता है। तो मैं कहूँ कि शरीर की antioxidant एक्टिविटी इसकी होने के कारण इसके अंदर पॉलीफिनोलिक कंपाउंड, फ्लेवोनाइड्स, इरिडोइड्स पाए जाते हैं जो antioxidant एक्टिविटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। शरीर के टॉक्सिन्स को बाहर निकालते हुए, शरीर के वाइटल ऑर्गन्स की स्ट्रेंथ को बढ़ाते हुए, ब्लड के प्यूरिफिकेशन को करते हुए हमें बहुत सारे रोगों से निजात दिलाते हैं। हमें हष्ट-पुष्ट रखने के लिए विशेष सहायक होते हैं। मित्रों, कई प्रकार के यूरिनोजेनाइटल इन्फेक्शन, gynaecological इन्फेक्शन और एक समस्या स्ट्रेंगुरिया की होती है, जिसके अंदर पेनफुल यूरिनेशन होता है। ऐसा यूरेथ्रा और ब्लेडर की स्वेलिंग के कारण होता है, तो उसको भी ये ठीक करता है। मूलतः ये समस्या इन्फेक्शन से जुड़ी हुई होती है, उसको ठीक करने का कार्य करता है। साथियों, ब्रोंकाइटिस की समस्या हो वो भी इससे ठीक हो जाती है। इम्यूनोमोडुलेटर का एक कार्य करता है। मैं समझता हूँ कि जितनी महान औषधि ये है, इसमें अभी और शोध करने की आवश्यकता है ताकि इसकी एंटीबैक्टीरियल, एंटीमाइक्रोबियल और स्पेसिफिक इम्यूनोमोडुलेटर इम्यूनोमोडुलेटर एक्टिविटी को भी वर्कआउट किया जाना चाहिए। वास्ट थेरापेटिक एप्लीकेशन देखने में साधारण इस घास का आपके लिए साधारण होगा, लेकिन वास्ट थेरापेटिक एप्लीकेशन इस घास का है, काफ़ी हद तक सेफ़ है। लेकिन ध्यान ये रखना है साथियों, अधिक मात्रा में लेना हानिकारक हो सकता है। ये अबोर्टिफिशिएंट होती है, ये कॉन्ट्रैक्शन को बढ़ा देती है, तो इसीलिए गर्भपात कर सकती है। इस बात का हमें ध्यान रखना चाहिए। और अधिक जानकारी के लिए आप हमसे ईमेल के माध्यम से या कमेंट के माध्यम से संवाद भी कर सकते हैं। मित्रों, इस मौसम में सुंदर वाइट फूल इसके आ रहे हैं, छोटे-छोटे फूल होते हैं, पार्क में देखने को आपको मिलेगा, लेकिन कंजर्वेशन का अभाव होने के कारण इस तरह की औषधियाँ विलुप्त होती जा रही हैं। थोड़ा भी अगर आपको गार्डनिंग का शौक हो तो आप इसको कंजर्व कीजिए, अपने गमलों में लगाइए और आवश्यकता अनुसार अपने शरीर की अच्छी सेहत के लिए आप इसको उपयोग में लाइए। पौधे अगर संरक्षण हो, होंगे तो ही हमें अच्छी स्वास्थ्य को प्रदान करने में ये अपनी भूमिका निभा सकते हैं। प्रकृति का वरदान है, इनको आप जानिए, इनको समझिए, इनका उपयोग कीजिए और अपने अच्छे स्वास्थ्य को संरक्षित कीजिए। इन्हीं कामनाओं के साथ कल सुबह फिर साढ़े छः बजे मिलेंगे एक नए प्लांट के साथ, नई चर्चा के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि नित्य आने वाली जानकारी का आपको नोटिफिकेशन प्राप्त होता रहे। आवश्यकता अनुसार आप बेल आइकन भी दबा सकते हैं ताकि आने वाली नई वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। इन्हीं बातों के साथ, मंगल कामनाओं के साथ आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।